बेटा देखना बहु आजकल खाना बनाना भूल गई है सबजी कैसे बनाई है ममी जी आपने बुलाया बहु मैं देख रही हूँ आजकल तु खाना बनाना भूल गई है ममी जी ऐसी तो कोई बात नहीं है जैसे मैं पहले सब्जी यां बनाती थी, वैसी ही तो मैं बनाती हूँ अरे बहु, अब तु रहने दे, अब तेरे हास की सब्जी न, अच्छी नहीं बनती है स्वाधी चला गया सब्जी का, अब मैं अपने हास से बना लिया करूँगी ठीक है मम्मी जी अब आप कह रहे हो तो आप भी बना लिया करो सब्जी बहू तुझे अच्छे से पता है मुझे गंदगी नहीं पसंद है उपर उपर से ज़ाडू लगा लेती है मम्मी जी मैं क्या करूँ मुझे नब ज़ादा जुक कर ज़ाडू लगाई नहीं जाती है बस एक महीनी की बात है हमारी कामवाली आ जाएगी तो वो ही कर लिया करेगी सारी सफाई अरे बहु तु ये कैसी बाते कर रही है अब एक महने काम वाली नहीं आएगी तु उससे काम करवा के अपना घर सड़वा लूगी क्या नहीं ममी जी मेरा कहने का वो मतलब नहीं था तेरा कहने का मतलब कुछ भी हो, मुझे उससे कोई मतलब नहीं है, जब तक काम वाली नहीं आती है न, मैं सफाई करूंगी, ते जाड़ू ठीक है ममी जी, जैसे आपको ठीक लगे अरे क्या बताओं ममी, मेरी सास के तो नकरी खतमनी होते हैं, खाना बना के देती हूं, तो कहती हैं, तु स्वात खाना नहीं बनाती है, अब तेरे हाथों में से स्वात चला गया है, अब मेरी काम वाली एक महीने के लिए छुट्टी पे चली गई है, तो जाड़ू लगाती ह तो हाथ में से जाड़ू चीन लेती हैं, कहती हैं, तु साफ सफाई नहीं करती है, क्या करूं ममी, बहू, बहू, एक बात बता, पैसे क्या पेड़ में उखते हैं, तु जो बर्बादी करने में तुली पड़ी है, ममी जी, आप ऐसे क्यों बोल रहे हो, और मैंने क्या पैस का फ्रूट्स फ्री में आते हैं और आप ऐसी क्यों बोल रहे हो ऐसे ना बोलू तो क्या करूं मैं फ्रूट जब कोई खाएगा नी तो सड़ी जाएंगे ना सुन बहू आज से मेरी एक बात कान खुल के सुन ले आज से फ्रूट तू भी खाएगी और मुझे भी काटके ठीक है ममी जी जैसे आपको ठीक लगे पेटा यह देखना राम मंदर कितना सुन्दर बना हुआ है सब ने फोटो डाली है हाँ ममी जी घर का सारा राशन का समान खतम हो गया है मैंने लिस्ट बना लिया है आपको कुछ मंगाना है तो मुझे बता दो मैं और रजीव जा रह तोनों जारे हैं समान लेने के लिए बहु तो हमेंसे ना उल्टा सीजा समान लेके आती है तु रहने दे मैं इसके साथ चली जाती हूँ ठीक है ममी जी मैं आपको समान की लिस्ट दे देती हूँ आप ही चले जो राजीव के साथ समान लेने के लिए मम्मी एक बाद बताओ मैं बहुत दिनों से देख रहा हूँ अचानक से आपका रवया डॉली के लिए चेंज हो गया है अब आप उसके हर काम में कम्या निकालने लग देखे हो मम्मी पहले तो आप डॉली से बहुत प्यार करते थे बेटा बहुत से प्यारना मैं अब भी बहुत करती हूँ तभी उसको घर के काम करने से मैं रोकती हूँ तभी रोकती हूँ मम्मी एक तरफ तो आप कह रहे हो क्या प्यार करती हो और दूसरी तरफ आपको डॉली के कोई काम पसंदने आते हैं आप उसे काम करने से रोकती हो ममी कुछ समय ही नहीं आया बेटा मैं बहु से बहुत प्यार करती हूँ आ गई बहु हाँ ममी जी मैं आ गई हूँ और आप ने मुझे डाटने का जूटा नाटक किया मैंने आपकी और राजीव की सारी बाते सुन लिये हाँ बहु एक ये जूटा नाटक था क्योंकि तुझे मैं अपनी बहु नहीं मानती हो, अपनी बेटी मानती हो बहु, ओ दिन में कैसे बूल सकती हूँ, जब मुझे करोना हुआ था तुने अपनी जान की परवा ना करते हुए, मुझे मौत के मूँ से निकाला और रात दिन मेरी सेवा की ममी जी, आप ये कैसी बाते कर रहे हो, क्यों न करती मैं आपकी सेवा मैंने आपको हमेशा अपनी सास नहीं, हमेशा अपनी मा ही माना है और अपनी मा को मैं मौत के मूँ में कभी नहीं छोड़ सकती थी अरे ममी जी, ये हिंदी सीजल देखकर आप भी नाटक अच्छा कर लेती हो डॉली और मैं तो यही समझ रहे थे, कि आप सच में बदल गई हो अब ममी, जब तक हमारी काम वाली गाउं से वापिस नहीं आती न तो आप दोनों के साथ घर के कामों में मैं भी हल्प कर दिया करूँगा